Hello viewers, आज हम लोग कुछ daily use English speaking sentences को सीखेंगे आप रहने दो से शुरू होने वाले ये sentences में हम you let it be का use करते हैं you let it be you let it be का मतलब हुआ आप रहने दो छोड़ो इसे, leave it, let it be तो आप रहने दो से शुरू होने वाले sentences को चलिए हम समझते हैं आप रहने दो वो खाना बना देगी you let it be, she will cook you let it be, she will cook आप रहने दो मैं चला जाओंगा you let it be, I will be gone मैं चला जाओंगा यहाँ पर will be के साथ वर्ट की third form का use होगा और वैसे भी आप रहने दो के लिए हम you let it be का use करेंगे रहने दो के लिए हम let it be का use करेंगे लेकिन आप अगर लगा हुआ है तो हम you का use करेंगे इंग्लिश भाशा में आप के लिए कोई दूसरा वर्ड नहीं है तुम या फिर आप के लिए हम you का ही use करते हैं आप रहने दो मैं बात करता हूँ यह present indefinite tense है इसलिए यहाँ पर I talk याने की verb की कोई form नहीं use होगी यहाँ पर अगर करती हूँ के लिए do या फिर does का use होता है लेकिन यहाँ पर कोई वैसी क्रिया नहीं है इसलिए यहाँ पर हम simple I talk लिखेंगे नेक्स्ट इस आप रहने दो मैं यहाँ काम अच्छे से करता हूँ यहाँ पर ता है ती है ते है जहां कहीं भी आता है यह present indefinite tense होता है यहाँ पर do या फिर does का इस्तिमाल होता है जैसे पहले हमने I talk का use किया लेकिन यहाँ पर हम do का इस्तिमाल करेंगे I do this job well नेक्स्ट इस आप रहने दो मेरी देखभाल मत करो देखभाल को हम इंग्लिश में बोलेंगे टेक केर आप रहने दो यू लेट इट बी टेक केर आफ मी जहां कहीं भी आप रहने दो से sentence की शुरुआत हो यहाँ वहाँ पर आप तुरंती बिना कुछ सोचे यू लेट इट बी का यूज कर दीजिए या फिर अगर आपको किसी से कहना और रहने दो अरे छोड़ो इसे लेट इट बी का हम यूज करेंगे लेट का मतलब माना भी होता है चलो मानते हैं कि यह करते हैं तो वहाँ पर हम let का use करेंगे let us suppose इस तरीके से हम बात कर सकते हैं ऐसे ही और वीडियो के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें we need your support, thank you